Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
कामेसु मिच्छाचार वीरमणि सिक्खापदं।
आज सम्राट अशोक यानी धम्म चक्रवंतु, इसको जो बोलते हैं ना धम्म चक्रवती सम्राट, तो ये जो ओरिजिनल शब्द है ये है धम्म चक्रवंतु, जहाँ ऊ लगा देते हैं यानी वाला। धम्म माने जो धम्म चलता है प्राकृतिक नियम, और चक्र माने धर्म का चक्र, यानी जिसको आप आठ तिली का अष्टांगिक मार्ग का चक्र बोलते हैं, या जो यहाँ फोटो में लगा हुआ है, या बारह तिली का, या चौबीस तिली का, या अड़तीस तिली का। तो वो जो धम्म चक्र है आठ तिली वाला, आठांगिक मार्ग वाला, उसको चलाने वाला, उसको घुमाने वाला। और पियदस्सी बोलते हैं, नाम उसका प्रियदर्शी है वैसे तो जो हिंदी में है, मगर पाली में पियदस्सी बोलते हैं। पियदस्सी मतलब जिसका दर्शन प्यारा है, जिसको देखने से अच्छा लगता है, प्रिय लगता है। और समरठ, समरठ का मतलब है जिसका राष्ट्र समता पर आधारित है। वैसे तो सम्राट बोलते हैं, सम्राट का मतलब होता है समता पे आधारित राष्ट्र, और समरठ का मतलब समरठ से सम्राट बना है। और फिर अशोक बोलते हैं, अशोक का मतलब अशोक, जिसको शोक नहीं। और फिर बोलते हैं उसको महान, मैं हान, जिसके महा के बाद में जो नय लग जाता है तो नाउन बन जाता है, यानी कि जो बड़ा है, महा माने बड़ा है। तो जितना भी आप सम्राट अशोक के बारे में, यानी धम्म चक्रवंतु पियदस्सी सम्राट अशोक महान के बारे में दो जयंतियां मनती हैं। एक जयंती अभी पहले गई थी, एक अभी आई है। कॉन्फ्लिक्ट है क्योंकि ओरिजिनल डेट का किसी को पता नहीं है, चलता है बस कहीं से कुछ मिल गया तो चल गया। फिर मान्यता हो जाती है, बुद्ध के बर्थ की भी मान्यता है, लोग बैठे उन्होंने एक मान्यता की और मान्यता फिक्स हो गई। पूरा tripitika पढ़ा, साहित्य पढ़ा, वो सारी सारी चीजें, डेट फिक्स का पता नहीं चलता क्योंकि डेट कैलेंडर नहीं है, कुछ नहीं है, पत्थर है तो पता नहीं चल पाता। तो वैसे दो डेट चलती हैं, अच्छी बात है, दो चलती हैं। हमारे महान पुरुषों की तो हर महीने कोई ना कोई डेट आनी चाहिए। मैं तो कहता हूं कि बुद्ध के बारह बर्थडे होने चाहिए और सब मनाएं, क्योंकि इस बहाने हम उनकी जानकारी, उनकी बात रिपीट करते रहते हैं, उसका जप करते रहते हैं, जप्ती करते रहते हैं। ये जप और जप्ती बड़ा इंपॉर्टेंट शब्द है और पाली का ही है। तो सम्राट अशोक की सारी बातें आपको किताबों में मिल जाएंगी, लेख मिल जाएंगे, आलेख मिल जाएंगे, शिलालेख मिल जाएंगे। और अब तो रिसर्च चल रही है तो ये भी पता चलेगा कि उनका राज्य कैसे चलता था, उनका संविधान कैसे चलता था, राज्य में शासन कैसा था, शांति कैसी थी, बहाली कैसी थी। आप जितना भी पढ़ोगे किताबों में यही मिलेगा, पर उन सफेद पन्नों में सफेद साई से क्या लिखा हुआ है, व्हाइट पेपर पे व्हाइट इंक से क्या लिखा हुआ है, वो जो अशोक ने पत्थर पे लिखवाया उस पत्थरों के पीछे क्या लिखा हुआ है, जो गुदा हुआ नहीं है, जो एनग्रेविंग नहीं है, और जो प्लेन है, सपाट है, वहां भी कुछ अक्षर लिखे हुए हैं।
आप अगर बाबा साहब के अनुयायी हो और बुद्ध के अनुयायी हो तो सफ़ेद स्याही से सफ़ेद अक्षरों को पढ़ना सीख लो। अगर सीखोगे नहीं और सफ़ेद पेज पे काली स्याही के अक्षर ही पढ़ते रहोगे तो आप उन्हीं अक्षरों में उलझे रहोगे। जब सम्राट अशोक की बात चलेगी तो आप उस, ये पूछना कि सम्राट अशोक ने जो महाभारत बनाया था, वो महाभारत कहाँ है? और महाभारत से भारत कैसे रह गया? फिर आप ये पूछना कि क्या महाभारत सम्राट अशोक से, सम्राट अशोक से पहले किसने बनाया? और इसको टुकड़े करने वाले कहाँ गए? कौन इसको भारत को, महाभारत का टुकड़े करने वाले वो कौन लोग थे और वो कहाँ छुपे बैठे हैं? वो किधर चले गए? फिर आप ये पूछना कि वो कौन लोग थे जिन्होंने सम्राट अशोक के पत्थरों को तोड़ा? क्योंकि आप एक ही बात बोलोगे कि पत्थरों पे ऐसा लिखा, ऐसा राज था, वैसा राज था, मगर कहीं भी आपका ध्यान इस तरफ़ नहीं जाने दिया जाएगा कि पत्थरों को तोड़ने वाले लोग कौन थे। आपको भटका देंगे, वो कहेंगे पत्थरों को तोड़ने वाले किसी दूसरे धर्म के, किसी दूसरी मान्यता के लोग थे जो उस देश के नहीं थे। तो दूसरी मान्यता के या दूसरे मज़हब के जो लोग हैं, वो तो जब पैदा हुए थे, वो अशोक के बहुत बाद पैदा हुए, चौदह सौ साल पहले पैदा हुए और भारत में तो बहुत बाद में आए हैं। भारत में तो अभी आए हैं सात सौ आठ सौ साल पहले और सीधे अशोक तक नहीं पहुँच गए। उन्हें क्या पता कौन अशोक, कैसे पत्थर क्या नहीं है, वो तो पहले ही टूटे पड़े हैं। तो कोई भी मान्यता या कोई भी मज़हब या कोई भी मान्यता का व्यक्ति भारत में उनको तोड़ने नहीं आया और तोड़ने वाला छुप के बैठा हुआ है, अपनी पहचान निकलने से डर रहा है। इसलिए दूसरों के नाम लिख देता है कि ये उसने तोड़ा उसने तोड़ा और वो बात सर्टिफाइड नहीं होती। क्योंकि जब आप अशोक महान का ज़िक्र करोगे, सम्राट का ज़िक्र करोगे तो आप इस बात का ज़िक्र करोगे कि उसके पत्थरों में जो समता का संविधान लिखा हुआ है, इस समता के संविधान से चिढ़ कौन रहा था, परेशान कौन होता? तो आपको बता दिया जाएगा कि बाहर का था, इधर का था, उधर का था, मगर आप सहज ज्ञान से, किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सहज ज्ञान से खाली डेट ही पता कर लेना तो आपको पता चलेगा कि जब वो तोड़ा गया, जब वो हटाया गया तो बाहर का आदमी कोई नहीं था। दो लोग तो थे यहाँ पे जो हम ज़िक्र करते हैं, एक तो समण थे और एक वमण थे। तो समण तो अपने राजा का, अपने सेनापति का, अपने जो साइंटिस्ट हैं, जो वैज्ञानिक हैं, जो डॉक्टर हैं, जो बिजनेसमैन हैं, जो किसान हैं, जो कृषक हैं, सारे समण हैं। तो समण तो अपना राज्य क्यों तोड़ेगा, क्यों अपने पत्थर तोड़ेगा, वो तो उसके फ़ायदे की बात है। तो आपका दिमाग इस बात में जाना चाहिए कि जो तोड़ने वाले लोग हैं वो कौन है। इतिहास को उस हिसाब से मत देखो जो आपके हाथ में किताब दे दे दी गई है। इतिहास को उस हिसाब से देखो जो किताब आपके हाथ में दी नहीं गई है, वो किताब कहाँ है।
जब आप पढ़ो कोई भी हिस्ट्री तो उसमें ये देखना कि इसमें मैं कहाँ हूँ, यानी हम कहाँ हैं इसके अंदर, क्योंकि हम तो हैं। अगर हमारा अस्तित्व है और हम यहाँ अथी हैं और हमारी एग्जिस्टेंस यहाँ है और हमारी एग्जिस्टेंस करोड़ों में है और 120 करोड़ों में है, तो अगर पन्ने लिखे जाएँगे इतिहास के 135, तो 15 पन्ने तो दूसरे हो सकते हैं, पर 120 पन्नों में तो हम होने चाहिए जब इतिहास लिखा जाएगा, क्योंकि इतिहास अगर लिखा जाए ठीक है तो कहानी पूरी लिखी जाएगी। तो वो 15 पन्ने तो दिखाई देते हैं, वो 120 पन्ने कहाँ हैं? और जो 15 पन्ने हैं उन पन्नों में हम कहाँ हैं, ये आपको ढूंढना पड़ेगा। और वो जो अक्षर लिखे हुए हैं वो उनके बीच में है, बिटवीन द लाइंस हैं। जो लाइंस होती हैं, ब्लैक लाइंस होती हैं, उनके बीच में जो व्हाइट लाइन होती है उस पर वो लिखे हुए हैं। अगर वो पढ़ने आपको आ गए, अगर वो समझ में आ गया तो दुनिया की सारी किताबें समझ में आ जाएँगी आपको। और अगर आप उन काली लाइनों में उलझे रहे तो आप एक तरह से कॉपी पेस्टर बन जाओगे। जैसे आजकल हम फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे किसी का मैसेज उठा के किसी का कॉपी कर देते हैं, किसी का उठा के किसी का कॉपी कर देते हैं, बिना सोचे समझे कि क्या चल रहा है क्या नहीं है। फिर तह तक नहीं पहुँच पाओगे, फिर जान नहीं पाओगे कि ये चीज चल क्या रही है और चला कौन रहा है और क्यों चला रहा है। इसलिए किताबों पे ज्यादा भरोसा नहीं करना चाहिए, किताबों के बीच में जो लाइन है उसको पढ़ के उस पर भरोसा करना चाहिए, सहज ज्ञान पे। किसी भी महापुरुष ने ये नहीं कहा है कि किताबों पे भरोसा करना चाहिए, सभी महापुरुषों ने ये कहा है कि तर्क पे कसना चाहिए, सहज ज्ञान से बुद्धि का इस्तेमाल करना चाहिए और लगातार लगातार तर्क शक्ति बढ़ाते रहना चाहिए। अगर आप तर्क शक्ति नहीं बढ़ाओगे, अगर आप उन किताबों के आर पार देखने की क्षमता नहीं बढ़ाओगे, तो उन वो किताबें आपको गुमराह कर देंगी, गुम कर देंगी, क्योंकि वो आपकी नहीं है, उसमें आपकी हिस्ट्री है नहीं। अगर आपकी हिस्ट्री होती तो बताया जाता कि आपका जो सम्राट ashok है उसको इसलिए सम्राट बोलते थे क्योंकि उसका समता का राष्ट्र है, और समता के राष्ट्र को तोड़ दिया। ऐसा कौन व्यक्ति है जो समता के राष्ट्र का दुश्मन है, और वो है कहाँ, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, कौन बताएगा? वो व्यक्ति तो आपको बताएगा नहीं। पागल है क्या कि आपको किताब में लिख के अपना नाम बता देगा, पता बता देगा कि मैंने महाभारत का भारत बनाया? ये तो आपको ढूंढना पड़ेगा कि आपके महाभारत को भारत किसने बना दिया और ये कहाँ से चला आ रहा है। जो लोग ये कहते हैं कि अखंड भारत और विशाल भारत और पुराना भारत है, वो लोग कभी ये नहीं बताते कि ये जो विशाल भारत अखंड भारत था, इसका टुकड़े टुकड़े भारत कैसे हो गया, क्या दिक्कत हुई, किसने की, कौन लोग हैं। इतना आसान तो है नहीं। तो इसलिए वो लोग डरे बैठे रहते हैं कि कहीं अगर सम्राट ashok दोबारा वापस आ गए तो लोग ये पूछना शुरू कर देंगे कि सम्राट ashok गए क्यों थे और वो कौन से महानुभाव हैं, कौन से वीर लोग हैं, कौन से कायर लोग हैं जिन्होंने सम्राट ashok के साथ घात किया, और वो कौन से घातक हैं और वो घात अभी भी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये आपको समझ में आ जाएगा।
इसलिए आप ध्यान दोगे कि सम्राट अशोक की जो जयंती है, वो अंतर्राष्ट्रीय होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए अंतर्राष्ट्रीय? क्योंकि भाई वो अंतर्राष्ट्रीय आदमी है, वो अंतर्राष्ट्रीय आदमी है, वो अफ़गानिस्तान में भी है, वो पाकिस्तान में भी है, वो बांग्लादेश में भी है, वो मालदीव में भी है, वो श्रीलंका में भी है, वो बर्मा में भी है, वो नेपाल के अंदर भी है और ऊपर जो देश है उसके अंदर भी है। तो वो इन सारे देशों में महाभारत में है। आज उसके महाभारत के टुकड़े हो गए, पर उसका अंतरराष्ट्रीय या अंतरराष्ट्रीय या इंटरनेशनल स्टेटस खत्म नहीं होता उसका, क्योंकि उसका नक्शा आज भी है भारत के अंदर कि कितना बड़ा साम्राज्य था और कितना बड़ा उसका सम्राट था। तो उसकी जयंती अंतरराष्ट्रीय होनी चाहिए, अंतरराष्ट्रीय होनी चाहिए। तो कौन लोग हैं जो उसकी जयंती भारत में भी नहीं मनाने देना चाहते और उसके नाम पर छुट्टी होनी चाहिए? तो उसके नाम पर छुट्टी की तो बात छोड़ो, उसका राष्ट्रीय कार्यक्रम भी नहीं आता। जिसकी मोहर लगी हुई है, जिसके हर व्यक्ति की जेब में नोट रह जाता है, जो सारे के सारे पूरे संविधान का चिन्ह बना हुआ है, हर एक राज चिन्ह बना हुआ है, जो शेर की तरह चारों शेर दहाड़ के जिसने बनाए, जिसके शेर बने होते हैं, उसकी छुट्टी नहीं होती, उसके सरकार कार्यक्रम नहीं लगाती उसके। मतलब अपने सबसे महानतम राजा का कार्यक्रम नहीं लग रहा है, इसको कौन सोचेगा, इसको कौन बताएगा, इसको कौन देखेगा? इसलिए सम्राट अशोक की जो जयंती है वो आप बहुत कम में निपटा लेते हो। इसको तीन दिन पहले स्टार्ट करना चाहिए और सात दिन बाद तक चलाते रहना चाहिए। दस दिन तक लगातार रटते रहना चाहिए, जप करते रहना चाहिए, जप करते रहना चाहिए, जप भी करते रहना चाहिए। जप क्यों करना चाहिए? ये जो जप है और जो जपती है, ये हमारी प्रक्रिया है। पहले हम अपने बच्चों को, क्योंकि पहले किताबें नहीं थी, कंप्यूटर नहीं थे, स्लेट नहीं थी, पत्थर था, तो पत्थर पर लिखते थे या बोल के सुनाते थे, तो याद रहे कि क्या बात बताई है और कौन सी बात है, तो उसको कहते थे कि इसको रिपीट करो। तो कोई कोई बच्चा ऐसा होता था जिसकी मेमोरी ज़्यादा काम नहीं करती थी, तो उसको कहते थे 108 बार रिपीट करो, आठ बार रिपीट करो, सोलह बार रिपीट करो, एक हज़ार आठ बार करो, उसको ऐसी संख्या बताते थे। ये हमारी कल्चर है और उसको रिपीट करते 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 पक्का कर देते। और मुहावरा हमारा है कि जिसको भी हम रिपीट करते हैं या जिसको सुमरन करते हैं, याद करते हैं, उस जो जड़ होता है उसके अंदर भी जान पड़ जाती है, यानी कि वो याद हो ही जाता है उससे। क्यों याद कराते थे? क्योंकि शिक्षा हमारे पास थी, एजुकेशन हमारे पास थी, जागृति हमारे पास थी, हम ही को याद करना पड़ता था। बुद्ध की बातें, अशोक की बातें, अशोक का संविधान पहले पत्थरों पर लिखा होता था, तो याद करोगे तो याद रहेगा क्या नियम है क्या नहीं है, तो उसके सूत्र, उसके दोहे होते थे जिससे लोगों को आसानी से याद करें।
तो कभी आप ये खबर सुनते होगे, देखते होगे व्हाट्सएप पे या कहीं पेपर चलता है कि भाई ये जो पेपर पर लिखा हुआ है, ये जो इस पेपर को आप दस बार या इस पोस्ट को हज़ार बार आगे भेजोगे तो आपका लाभ होगा। ये जो इसमें मैं भेज रहा हूँ, इसको जप न करें सुबह सुबह जो लोग इसको दस आदमियों को आगे भेजेंगे और वो दस को आगे भेजेंगे तो उसके साथ में दो चीज़ लगा देते हैं कि आपका बेटा सुरक्षित रहेगा, आपके घर में पैसा आएगा। यानी कि सिखाने का जो जप करने का तरीका है, आसान ये निकाला हमारे लोगों ने कि इसके साथ में या तो भय जोड़ दो या इसके साथ में लालच जोड़ दो। तो कहते हैं भाई जप करेगा, याद करेगा तो तेरे को मिठाई मिलेगी। मिठाई से नहीं मानता, खा के भाग गया तो कहते हैं तू जप कर तो तेरा लाभ होगा। तब भी नहीं मानता तो कहते तू इसको याद कर, जब तक अगर जप नहीं करेगा तो तेरा नुकसान होगा, तेरी टांग टूट जाएगी, तेरा कान टूट जाएगा, तेरे बाल टूट जाएँगे, तो डरा देते। तो लालच से माने और या भय से माने, मगर याद कराना है। वही याद कराने का तरीका हमारा, हमारे ही अगेंस्ट में आ गया। बुद्ध की बातें जप कराने की बजाय, <coughs> जप्ती कराने की बजाय हमको इधर उधर की बातें जो बुद्ध के अगेंस्ट में थी, जो हमारी शिक्षा के अगेंस्ट में थी, वो देने लगे और हम उनका जप करके डरने लगे। मगर अब हमें ज़रूरत है अपने असली जप की। जप्ती करनी है हमको, जपता करना है तो असली क्या करना है? एक पोस्ट बनती है we the people समरसन, वो पोस्ट आपके व्हाट्सएप पे जाती है, एक वीडियो जाती है जो आपके व्हाट्सएप पे जाती है, कोई मैसेज जाता है जो आपके व्हाट्सएप पे जाता है, आपके फेसबुक पे जा, जाता है कि हमको जुड़ना है, जोड़ना है। तो इसका आपको जाप करना है, इसका रिपीटेशन करना है, इसको जपना है, तो आपका लाभ होगा, तो आपके बच्चों का लाभ होगा और गारंटेड होगा। आप अगर अपने इन चीजों को जपोगे, जप्ती करोगे, इसको रिपीट करोगे, एक हजार आठ बार भेजोगे, सौ बार भेजोगे, सोलह बार भेजोगे, अट्ठारह बार भेजोगे, चौबीस बार भेजोगे, तीन सौ पैंसठ बार भेजोगे, अगर इसके साथ हम ये लगा दें कि अगर आपने नहीं भेजा तो आपकी टांग टूट जाएगी, आपका नुकसान हो जाएगा, तो आप भेज दो, क्योंकि फिर आप डर जाओगे। या आपको ये कह दिया कि आपको पैसा मिलेगा इसका, अगर आपने हजार आदमी को भेजा तो भी आप भेजोगे। मगर बुद्ध ने कभी भी ना तो डराया और ना ही लालच दिया। बुद्ध ने सिर्फ समझाया कि अगर आप इसका सुमरन करोगे, इसको जप करोगे, इसको याद करोगे तो ये आपके मन में बैठ जाएगा, फिर आप वैसे ही काम करोगे। तो जो, जो महायानी लोग हैं, जो महायान वाले हैं, वो आज भी जप पे चलते हैं। उनके यहाँ ओम मणि पद्मे हूँ बार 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 रटवाया जाता है और वो उनका फेमस जाप है जो चलते हैं, पूरी दुनिया उसको करती है, ताकि ओम मणि पद्मे हूँ यानी कि जो कमल के पुष्प वाले हैं वो मंगल करें, ऐसा करके वो याद करते रहते हैं। इससे अच्छी भावनाएं आती रहती हैं। मगर असली बात अब आपको करनी है, जब वही करना है मगर आइटम बदल देना है। आप ये मान के चलें कि आपको पूरे दिन में बाबा साहब की जितनी एज है या बाबा साहब का एक सौ इकतीसवां जन्मदिन है तो आपको 131 लोगों को ये भेजना है। क्या भेजना है? संघ कैसे काम करता है, संघ क्या चीज है, वी द पीपल क्या है, ये आपको ड्यूटी में निभाना है बिना डरे और बिना किसी लालच के, और ये मानते हुए कि ये हमें जप वाला काम करना ही पड़ेगा, ये जप हमारा नियम है। अगर आप इसको जपोगे नहीं और इसको आगे नहीं भेजोगे तो प्रचार प्रसार में आएगा नहीं, और जब प्रचार प्रसार में नहीं आएगा तो हार जाओगे। तो हारना नहीं है, इसलिए जपना है और बार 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 अपना वीडियो बना के भेजो तो मन में पूरा कर लो कि इसको मैं 300 आदमियों को आज भेजूंगा, तो कागज पर लिख लो कि 300 आदमियों को भेजा या नहीं भेजा। 300 आदमियों को भेजोगे तो आपके बच्चों को 100% लाभ होगा। कैसे लाभ होगा? आपने 300 को भेजा, उस पर लिख दिया कि जो इसको पढ़े जो सुने तो आगे 20 आदमियों को भेजे, तो मैसेज सर्कुलेट होगा, तो जानकारी सर्कुलेट होगी। तो जानकारी क्या है? जानकारी है जुड़ेंगे जीतेंगे। जानकारी यह है कि जो जो जुड़े हैं वो वो जीते हैं। जानकारी यह है कि आपका एक संघ है। जानकारी यह है कि लोग इकट्ठे हो रहे हैं। जानकारी यह है कि यहाँ पैसे नहीं लिए जाते। जानकारी यह है कि हम बिना इकट्ठे हुए जीत नहीं सकते। जानकारी यह है कि संविधान उन्हीं की मदद करता है जो इकट्ठे हो जाते हैं। जानकारी यह है कि संघ शक्ति है। जानकारी यह है कि हम सारे बहन भाई हैं। जानकारी यह है कि हम, हम पुराने राजा हैं। जानकारी यह है कि समण संघ बहुत प्राचीन है और ये हमारे बाप दादाओं का बनाया हुआ है। जानकारी यह है कि इसके अंदर राजनीति नहीं होती। जानकारी यह है कि ये यहाँ पर किसी भी हालत में cast की बात नहीं होती। जानकारी यह है कि यहाँ पद पोस्ट नहीं होता। तो ये जानकारी भेजोगे जाओगे तो 1008 आदमियों को भेजोगे, 8 आदमियों को भेजोगे, 100 आदमियों को भेजोगे, अपनी उम्र के हिसाब से बना लो। कोई आदमी मान लो 60 साल का है तो नियम बना ले कि मैं तो 60 लोगों को भेजूंगा भेजूंगा अपनी उम्र के हिसाब से। इससे उम्र बढ़ेगी। उम्र इसलिए बढ़ेगी क्योंकि अच्छा काम करेगा, और जितनी तेजी से हम इकट्ठे होंगे उतनी तेजी से हमारे अधिकार बचेंगे। ये काम हम पहले करते थे, हमारा जप चला गया, इसलिए आपने जपना है और इसको नियम बना लेना है। जपने का काम मोड़ दिया, कहाँ कर दिया? माला फेरते रहो, मन के फेरते रहो, क्या बोलते हैं, तख्ती पर लिखते रहो और कुछ नहीं करना। बेसिकली हमें अपने प्रचार के लिए ये काम करते थे कि बुद्ध ने कोई बात बताई, भिक्खु ने कोई बात बताई तो मुझे 100 लोगों को बतानी है। ये जपना होता था। वो जपना माना मल का माइक हो गया, हमारा मामला खत्म हो गया। हमको वो जपना और जपती कंसेप्ट दोबारा से लेके आना है और ये बनाना है कि जैसे मेरे बच्चे की आयु है 24 साल, तो भाई मैं अपने बच्चों की आयु के लिए इसे 24 बार भेजूंगा ही भेजूंगा। जैसे मान लो मेरे घर का नंबर है 127, तो मैं इसको 127 बार भेजूंगा भेजूंगा। आप कोई भी नंबर पकड़ लो जो आपको अच्छा लगता हो, आपके मन में ये हो कि ये नंबर मेरे लिए बहुत अच्छा है, वही पकड़ लो, उससे आपका काम बनेगा ही बनेगा। मगर ये करना है।
तो लालच और भय के बिना करना है। लालच भय से कराया जा सकता है। अगर मैं यहाँ ये बोल दूँ कि ये 202 आदमी हैं, अगर इन्होंने हर एक व्यक्ति को ये पोस्ट और ये जो आ, हमारी जो हैंडबिल है या जो हमारी मीटिंग्स की जो सूचना है, अगर ये कल को 50-50 लोगों को नहीं भेजी तो इनका भारी नुकसान हो जाएगा। सिर्फ इतनी सी बात अगर मैं आपके मन में डाल दूं तो आप सारे भयभीत हो जाओगे, कोई काम करो ना करो, मगर 50 आदमियों को भेज दोगे। पर इससे हमारा नुकसान हो जाएगा। इससे नुकसान ये हो जाएगा कि जो विद्या, जो एजुकेशन, जो बुद्ध भय से मुक्त करते हैं, भय से जो मुक्त करते हैं उनको भंते बोलते हैं। जो भंत का भय का अंत कर देते हैं उनको भंते बोलते हैं। यानी जो इनका खुद को भय से मुक्त करने का काम है, भय का अंत करने का काम है, वो खुद भय बैठा रहे हैं, तो उल्टा हो जाएगा, तो एजुकेशन उल्टी हो जाएगी, तो उसका फायदा नहीं होगा, नुकसान होगा। इसलिए भय नहीं बैठाना है और ना ही लालच देना है, क्योंकि लालच में दिया हुआ काम आगे नहीं बढ़ता। इसलिए हम पैसे भी नहीं इकट्ठे करते, हमारे यहाँ कोई कोषाध्यक्ष भी नहीं है, हमारे यहाँ अकाउंट भी नहीं है, क्योंकि हम सेल्फ फाइनेंस पे अपने खर्चे पे चलते हैं, अपना काम खुद करते हैं। लालच करने से स्वाभिमान गिर जाता है। हाथ उठा के कोई भी कहेगा लाओ जी मैं तुम्हारा एक हजार आठ बार भेज रहा हूँ, लाओ मेरे को सौ रुपये दे दो, फिर वो भेजे ना भेजे मगर उसका कोई फायदा नहीं है, क्योंकि मन से आना चाहिए। अगर मन से आएगा तो जुड़ेंगे, अगर मन से आएगा तो जीतेंगे, क्योंकि काम मन का है। हमारा पहला जो धम्मपद है वो मन के ऊपर है। बाबा साहब ने कहा है कि मन को डेवलप करना है, मन से काम करना है। और हमारे संतों ने भी कहा है कि सारा काम मन से ही है, मन के ही मीत है और मन के ही दुश्मन है, कोई दुश्मन और मन के मीत बाहर नहीं होते, ये बिल्कुल क्लियर है। इसलिए सम्राट अशोक पे जो ये धम्मचक्र वंतु पियदस्सी सम्राट अशोक महान का जो दिन हम याद याद करते हैं, ये लगातार लगातार याद करते रहें और याद करते रहें उस पुरानी विरासत को, और याद करते रहें अपने गौरव को, और उसमें जीना शुरू करें और उसको जानना शुरू करें। पर अगर आपने जप नहीं किया तो सम्राट अशोक को याद करने में और पैदा होने में और भारत में फिर से महाभारत बनाने में हजार साल लगेंगे। पर आपने अगर जप बढ़ा दिया, याद करना बढ़ा दिया, तो सौ साल में प्राप्त कर लोगे। और आपने आपका जप करना तेज कर दिया और दिन रात दिन रात जप करना शुरू कर दिया और लगातार इंफॉर्मेशन भेजी भेजनी शुरू कर दी, तो दस साल में भी जीत सकते हो। और कहीं सारे लोगों ने जप करना शुरू कर दिया तो एक रात में भी बदल सकते हो। ये डिपेंड करता है कि आप कितनी तेजी से काम करते हो। क्रांति आपके दरवाजे पे, बदलाव आपके दरवाजे पे, सुख सुविधा आपके दरवाजे पे, संविधान लेके खड़ा हुआ है। आप में कितनी जल्दी है, आप कितनी जल्दी चाहते हो, ये आपके ऊपर है।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu, sādhu.